रहीम धागा प्रेम का मत तोड़ो चटकाई। रहीम जी क्या कहते हैं कि प्रेम का धागा मत तोड़ो, चटका यानी खींच कर झटके से मत तोड़ो। टूटे से फिर ना जुड़े, तोड़ दोगे फिर वह नहीं जुड़ेगा। जुड़े गांठ पड़ जाए, जुड़ो, जोड़ने लगोगे तो कैसी, तो गांठ पड़ जाएगी। रहीम जी कहते हैं कि प्रेम के धागे को खींचकर, चटका यानी कि खींचकर झटके से मत तोड़ डालो। एक बार वह टूट गया फिर जुड़ता नहीं, और जुड़ता है तो उसमें गांठ पड़ जाती है। प्रेम में पहले जैसी मिठास नहीं रहती। तरुवर फल नहीं खात, तरुवर यानी वृक्ष, वृक्ष अपने फल खुद नहीं खाता। सरवर पिय न पानी, सरवर पिय ही, सरोवर पिय ही यानी पीता है, सरोवर अपना पानी खुद नहीं पीता। कही रहीम पर काज हित, संपत्ति संचही सुजानी। पर काज यानी कि दूसरों की भलाई के लिए, संपत्ति यानी धन, संपत्ति, संचही यानी संग्रह करते हैं, सुजानी यानी सज्जन लोग। रहीम जी कहते हैं कि पेड़ अपने फल खुद नहीं खाता, सरोवर अपना पानी खुद भी नहीं पीता। इसी तरह सुजानी यानी सज्जन लोग अपनी संपत्ति, अपनी धन संपत्ति दूसरों की परकाज यानी दूसरों का भला करने के लिए उसका संचय यानी संग्रह करते हैं। रहीमन देखी बड़े न को लघु न दीजिए डारी, जहां काम आवे सुई कहाँ करे तलवारी। बड़े न यानी बड़े लोगों की बड़ी चीज को, लघु यानी कि छोटा, डारी यानी कि छोड़ना, उसे त्याग कर देना। जहां काम आवे सुई कहाँ करे तलवारी। तलवारी यानी तलवार का क्या काम है। रहीम जी कहते हैं कि बड़े लोगों को देखकर उससे प्रभावित होकर छोटों को, लघु यानी छोटों की उपेक्षा, उपेक्षा मत करो। जहां सुई काम आती है वहां तलवार काम नहीं आती।